ये है हमारी solid advice of the match, powered by Motilal Oswal. Think equity, think Motilal Oswal. किस बात की मैं बात कर रहा हूं भाई? देखिए, बल्लेबाजी जो उनकी है वो एक के बाद एक सुपरस्टार हैं, इसमें तो राय नहीं है, पर उनके लिए भी एक समस्या है, वो है लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाजी। जी हाँ, बाएं बाएं हाथ से जब तेज गेंदबाजी पड़ती है तो बेंगलुरु जो है उनकी विकेटें गिरती है। हमने, आपको याद है, एक बारी बहुत चर्चा करी थी Cricbuzz लाइव में वीरू कि भारत के जो सलामी बल्लेबाज हैं वो left-arm pacers को आउट होए जा रहे हैं, पर बेंगलुरु के लिए भी ये अगर आप देखें तो ये थोड़ी समस्या है। और यहाँ पर हम क्यों इस पॉइंट पे बात करें, क्योंकि पंजाब के पास सैम करन भी हैं और अर्शदीप भी हैं।
बट लेकिन ये सिर्फ बेंगलुरु की प्रॉब्लम नहीं है, अगर ये आंकड़े देखें तो सबकी ज़्यादातर प्रॉब्लम है।
या
क्योंकि क्या होता है कि आप राइट हैंडर बैट्समैन ज़्यादातर ओपनर होते हैं और वो यूज टू होता है राइट आर्म फास्ट बॉलर की। बहुत लाइफ में अगर मैं देखूं तो मुझे बचपन से लेकर मतलब इंटरनेशनल खेलने तक मैंने बहुत कम left arm fast bowler खेले हैं नेटों में, ज़्यादातर राइट आर्म खेले हैं। तो जब लेफ्ट आर्म आता है तो उसको एडजस्ट करने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो थोड़ा समय लगता है। तो मेरे ख्याल से वो एक रीज़न है बेंगलुरु के लिए भी या टॉप ऑर्डर के लिए बेंगलुरु के प्लेयरों के लिए कि वो जो नई बॉल पर अंदर बाहर आती है गेंद लेफ्ट आर्म की, तो वो उन्हें तंग कर जाती है। और वर्ल्ड के किसी भी बल्लेबाज को टॉप ऑर्डर को उठा के देखे तो लेफ्ट आर्म जब स्विंग कराता है तो प्रॉब्लम देता है, क्योंकि वो एंगल ऐसा है राइट हैंड बैट्समैन के लिए कि उसमें वो फंस जाते हैं।
या
थोड़ी सी अंदर आई तो पैड पे लग जाती है, वहीं से बाहर निकल गई तो एज लग जाता है।
या
तो मेरे ख्याल से वो प्रॉब्लम उनकी सॉर्ट आउट कैसे करें, वो एक है कि या तो आप लेग स्टंप के बाहर खड़े रहें या आप बिल्कुल विकेट घेर के खड़े रहें ताकि बॉल अंदर आती हुई आप बैट आगे रखें बजाय पैर के। मैंने तो यही किया क्योंकि मेरी भी ये प्रॉब्लम थी, मैं एक बार नहीं चमिंडा वास को बहुत बारी आउट हुआ हूँ, मैं मैं मिचेल जॉनसन को बहुत बारी आउट हुआ हूँ, नेथन ब्रैकन को बहुत बारी आउट हुआ हूँ, बट हुआ हूँ लेकिन उसका सॉर्ट आउट भी किए हैं वो प्रॉब्लम।
या या
सॉर्ट आउट ये किए किसी को लेग स्टंप के बाहर खड़े हो गए, किसी को ऑफ स्टंप पे खड़े हो गए ताकि पैर उतना आगे ना निकलूँ, सारी बॉलें बैट से खेलूँ।
हम्म ये जो नंबर्स हमने निकाले, solid numbers with solid research, पर सॉलिड एडवाइस इन पे आपको देंगे मनोज अब कि आप क्या uh, कहेंगे उन बल्लेबाजों को कि क्या एंगल को बीट करें, स्विंग को कैसे कवर करें, एलबीडब्ल्यू कैसे ना हो जाए।
देखिए पाजी, अ, अ, जो भी चीज़ अभी कहा कि एडजस्ट करना बहुत ज़रूरी है, आपकी बैटिंग स्टांस कहाँ लेना ज़रूरी है वो भी महत्वपूर्ण हो जाता है। खासकर अगर आप देखते हो विपक्षी टीम में किस तरह का गेंदबाज है। आज अर्शदीप सिंह ऐसे बॉलर हैं जो बॉल स्विंग करा के अंदर लाएंगे, लेकिन मुस्तफिजुर जो रहमान जिन्होंने चार विकेट निकाले लास्ट मैच में, उनकी गेंद अंदर नहीं आती है, उनकी गिर के बाहर ही जाती है और ज़्यादातर वो कटर मारते हैं।
Yeah.
तो मेरे ख्याल से लास्ट गेम में दो बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल और रजत पाटीदार से जो गलती हुई बतौर बल्लेबाज, वो दोनों इधर थर्ड मैन में खेलने चले गए शुरुआती कुछ बॉलों में। और जब भी आप, जब बॉल एंगल गिर के एंगल जाती है ना, तो आप इधर ना खेलो, आप कोशिश करो इस जगह खेलने की। तो बैट थोड़ा सीधा रखने से तीन चार बॉल, उसके बाद जब आप यूज टू हो जाते हो तब आप जाके उधर खेलो। जब नई गेंद होती है तो दिक्कत होती है, ज़्यादातर चांसेस रहती है बॉल इधर जाने की। अगर वही बॉल स्लो आए, बाद में बॉल थोड़ी सी रफ हो जाए, तो फिर आपके पास थोड़ा समय मिलता है।
जी।
नई बॉल और सेमी न्यू बॉल क्या होता है ना, गिर के जुप करके जाती है, स्किट करती है।
या
तो मेरे ख्याल से थोड़ी सी तकनीकी तौर पे और शॉट सिलेक्शन पे थोड़ा ध्यान लगाया तो एक बार आई सेट हो गई, उसके बाद आप फिर पाजी जो कह रहे हैं इसको भी यूज़ कर सकते हैं, और उसके बाद एक चार बॉल पाँच बॉल हो गया, फिर आप ये सब चेंज करते रहो। आपको बॉलर के विपरीत आपको खेलने की क्षमता हमेशा प्लानिंग होनी चाहिए।
या
अच्छा, इधर और इधर क्या होता है?
I think
मतलब मतलब
we में।
नहीं नहीं नहीं, इधर और इधर हमारे दर्शकों के लिए विकेट नहीं है तो उन्हें बता, नाम बताना पड़ेगा।
इधर इधर हाँ, मतलब ऑफ स्टंप में जाने के लिए ये होता है कि हाँ, थर्ड मैन पे पॉइंट की तरफ, कवर पॉइंट की तरफ।
नहीं, इधर का मतलब थर्ड मैन पे ना खेलें और इधर का मतलब है पॉइंट की तरफ खेलें।
ओह अच्छा, ये बोला इन्होंने।
हाँ, जी हाँ।
अच्छा, मुझे लगा इन्होंने कहा वी में।
नहीं
नहीं नहीं,
ये अच्छा पकड़े आप।
नहीं, वी में नहीं,
देखिए थर्ड मैन, क्योंकि यहाँ विकेट नहीं है तो ये इशारा इधर कर
हाँ
हाँ इधर थर्ड मैन,
रहे हैं और इधर का इशारा ये हम अब विकेट हो तो समझ में आ जाता है कि चलो भाई ये थर्ड मैन है, ये पॉइंट है, नहीं है तो फिर।
अच्छा
हाँ।
अच्छा, तो हम, मैंने सोचा आप यहाँ पे खड़े थे पर आप ऐसे खड़े थे, मैं इनका एंगल ही नहीं समझ पाया, पर अब हमने आपको समझा दिया, सॉलिड समझाते हैं हम आपको। This was solid advice of the match powered by Motilal Oswal. Think equity, think Motilal Oswal.